Dear viewers, आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे कि हम अपने YouTube channel के लिए या अपने सोशल मीडिया के अकाउंट के लिए इंट्रो किस तरह से हम क्रिएट कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको वीडियो दिखाता हूं जो मैंने अपने चैनल के लिए क्रिएट की हुई है। यहाँ पे हम क्लिक करते हैं और उसके बाद जैसे मैं इसको प्ले करता हूँ तो ये देखें इस तरह से मेरे पास ये वीडियो प्ले हो रही है। तो ये इंट्रो वीडियो है जिसके अंदर आप देखें कि यहाँ पे ये बैकग्राउंड भी एनिमेट हो रहा है और उसके बाद आपने नोट किया कि जैसे हम यहाँ पे इस टेक्स्ट को प्ले करते हैं तो ये देखें ये टेक्स्ट भी एनिमेट होके आ रहा है और उसके साथ ही देखें वीडियो भी हमारे पास यहाँ पे साथ साथ में प्ले हो रही है। तो इसको हमने कैसे डिज़ाइन करना है आज हम इस लेक्चर में पढ़ने वाले हैं और ये कैनवा का लेक्चर नंबर 10 है और इससे पहले मैं 9 लेक्चर कवर कर चुका हूँ और ये लेक्चर नंबर 10 है जिसके अंदर हम बात करेंगे कि हम इंट्रो किस तरह से क्रिएट करते हैं। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह यही कहूँगा कि अगर आज की इस वीडियो से कुछ आप सीख सकें, कुछ आप न्यू लर्न कर पाएँ तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। सबसे पहले हम यहाँ पे होम टैब पे आते हैं और आपके सामने इस तरह से ये कैनवा का होम पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे हम सर्च करेंगे यूट्यूब इंट्रो। अब जैसे यहाँ पे यूट्यूब इंट्रो आप टाइप करेंगे और एंटर प्रेस करते हैं तो आप देखें कि आपके सामने यूट्यूब इंट्रो बहुत सारे ओपन हो जाएंगे और कुछ तो टेम्पलेट्स पहले से बने बनाए हैं, जैसे कि आपको यहाँ पे नज़र आ रहे हैं कि इनमें से भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं। अब कुछ इसमें फ्री वाले हैं, कुछ पेड वाले हैं। तो फ्री वाले अगर आपने यूज़ करने हैं तो ऑल फिल्टर पे आप क्लिक करेंगे और उसके बाद आपने यहाँ पे फ्री पे क्लिक करके आपने इसको अप्लाई कर देना है। तो फ्री वाले जितने भी इंट्रो होंगे वो आपके पास यहाँ पे ओपन हो जाएंगे। सिर्फ आपने यहाँ पे क्लिक करके इसको कस्टमाइज़ करके सिर्फ एडिट करना है। मगर हम यहाँ पे create a blank YouTube intro के बारे में बात करेंगे कि हम खुद से कैसे बना सकते हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ पे क्रिएट ब्लैंक यूट्यूब इंट्रो पे हम क्लिक करते हैं। आपके सामने यहाँ पे एक न्यू ब्लैंक पेज ओपन हो जाएगा। अब सबसे पहले टूल बॉक्स से हम एलिमेंट्स पे आएंगे और उसके बाद यहाँ पे हम टाइप करेंगे बल्ब एनिमेशन। बैकग्राउंड के लिए हमने यहाँ पे एनिमेशंस को सिलेक्ट करना है। तो देखिए डिफरेंट टाइप के हमारे पास यहाँ पे एनिमेशंस आ रही हैं। अब उसके बाद देखिए जैसे हम सी आल पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने देखिए बहुत सारे यहाँ पे एनिमेटेड जो है ना वो आपको ऑब्जेक्ट्स यहाँ पे नजर आएंगे, एलिमेंट्स यहाँ पे नजर आएंगे। जो एलिमेंट्स आप अप्लाई करना चाहते हैं वही आप सिलेक्ट करें। जैसे फ़र्ज़ कीजिए कि मैं ये वाला यहाँ पे अप्लाई करना चाहता हूँ तो जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो ये अप्लाई हो जाएगा और ये प्ले होता रहेगा। इसको हम ज़रूरत के मुताबिक यहाँ पे सेट कर लेते हैं। इसका साइज़ बड़ा करना चाहते हैं तो आप बड़ा भी कर सकते हैं। फिर उसके बाद आपने कंट्रोल डी प्रेस करना है ताकि इसकी डुप्लीकेट क्रिएट हो जाए और इसको उठाकर आपने इस तरफ लेके आना है। और उसके बाद फिलअप पे आप क्लिक करेंगे और उसके बाद एक मरतबा आपने फिलअप वर्टिकल करना है और दूसरी बार फिलअप हॉरिजॉन्टल करना है। तो इस तरह से देखिए ये आपके पास बैकग्राउंड यहाँ पे बन जाएगा। अब उसके बाद वाइट बैकग्राउंड को आपने चेंज करना है ज़रूरत के मुताबिक। तो इसके लिए हमने ऊपर यहाँ पे बैकग्राउंड कलर पे क्लिक करना है और ज़रूरत के मुताबिक आप अपनी मर्ज़ी का यहाँ पे कोई भी कलर सेलेक्ट कर सकते हैं। जिस तरह मैंने यहाँ पे ब्लैक या उसके बाद ये मैंने ग्रे कलर सेलेक्ट कर लिया।
और फिर उसके बाद आपने यहाँ पे टेक्स्ट को ऐड करना है। तो टूल बॉक्स से हम यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और उसके बाद जो भी टेक्स्ट जिस टाइप का आप देना चाहते हैं वही स्टाइल आप यहाँ पे सिलेक्ट करें। फिलहाल हम यहाँ पे ये वाला स्टाइल सेलेक्ट करने वाले हैं। मैंने यहाँ पे क्लिक किया और उसके बाद यहाँ मैंने टाइप कर लिया welcome to my channel और उसके बाद यहाँ पे हम इसको रिसाइज़ कर लेते हैं और उसके बाद खाली जगह पे क्लिक करते हैं। फिर इसके बाद इस पर क्लिक करके इसको यहाँ पे एडजस्ट करते हैं। अब अगर आप इसका फ़ॉन्ट वगैरह चेंज करना चाहते हैं तो वो भी आप बड़ी आसानी के साथ यहाँ पे कर सकते हैं। कोई भी अच्छा सा फ़ॉन्ट जो इजीली पढ़ा जा सके और जिसकी हाइट ज़्यादा हो, विड्थ कम हो, हाइट ज़्यादा हो, वो आप यहाँ पे अप्लाई करेंगे ताकि ज़्यादा फ़ॉन्ट को हम रिसाइज़ कर सकें, इसका साइज़ हम बढ़ा सकें और ये तहरीर भी थोड़ी सी बड़ी बड़ी आपको नज़र आए। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे welcome to my channel मैंने लिखा। फिर इसके बाद हम टेक्स्ट पे आते हैं। टेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ से हमने कोई भी स्टाइल इसमें ले लेना है। जैसे मैंने यहाँ पे ले लिया ये शाइनिंग, यहाँ पे शाइन पे हम क्लिक करते हैं तो आपके पास देखें यही टेक्स्ट यहाँ पे आ जाएगा। अब उसके बाद यहाँ पे हमने डबल क्लिक करना है। जैसे डबल क्लिक करेंगे तो ऊपर हम यहाँ पे इसमें टाइप कर रहे हैं फाल्कन और उसके बाद नीचे आते हैं, यहाँ पे डबल क्लिक करते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पे टाइप कर लेते हैं कंप्यूटर अकेडमी, कंप्यूटर अकेडमी मैंने टाइप किया और उसके बाद इसी तहरीक को आपने सेलेक्ट करना है और यहाँ पे फॉन्ट साइज़ हम इसका कर लेते हैं 75 और उसके बाद फिर आप इसको ज़रूरत के मुताबिक यहाँ पे छोटा बड़ा भी कर सकते हैं। खाली जगह पे क्लिक करें, इसको यहाँ पे एडजस्ट करते हैं। अब उसके बाद हम क्या करने वाले हैं कि यहाँ पे एनिमेशन अप्लाई करने वाले हैं। तो सबसे पहले ऊपर वाले टेक्स्ट पे हम क्लिक करते हैं और उसके बाद एनिमेशन पे हम आते हैं। एनिमेशन पे आने के बाद यहाँ पे देखिए एनिमेशन डिफरेंट टाइप की हमारे पास है। अब उसके बाद राइटिंग पे हम आते हैं। देखिए इस तरह से टेक्स्ट आपके पास लिखा हुआ आएगा। एक टेक्स्ट इस तरह से आपके पास आएगा, एक टेक्स्ट आपके पास इस तरह से आ जाएगा। तो डिफरेंट टाइप के हमारे पास यहाँ पे फॉर्मेट्स पड़े हुए हैं। जैसे मैंने ये वाला स्टाइल यहाँ पे सिलेक्ट किया, उसके बाद फिर हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, इसके ऊपर भी हमने एनिमेशन अप्लाई करनी है। तो फिर हम यहाँ पे इसमें आते हैं। देखिए हमारे पास यहाँ पे डिफरेंट टाइप के इसमें स्टाइल पड़े हुए हैं। तो ग्रुप के साथ एनिमेशन कुछ इस तरह से आपकी आएगी। तो जो भी स्टाइल आपको अच्छा लगे वही स्टाइल आपने यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। जैसे फ़र्ज़ कीजिए कि मैंने ये वाला स्टाइल यहाँ पे सिलेक्ट किया। अब नीचे से हम इसको प्ले करके देखते हैं कि किस तरह से नज़र आएगा। देखिए इस तरह से आपको ये टेक्स्ट ग्रो होता हुआ नज़र आएगा। और आपने देखा कि यहाँ पे जब हम इस टेक्स्ट को प्ले करते हैं, जब इस टेक्स्ट को हम यहाँ प्ले करते हैं तो ये एनिमेट होके हमारे पास इसमें आ रहा है। अब उसके बाद फिर हमने क्या करना है कि यहाँ पे हमने मोबाइल या फिर कंप्यूटर या फिर लैपटॉप यहाँ पे इंसर्ट करेंगे ताकि उसके अंदर हम कोई भी दूसरी वीडियो इसमें प्ले कर सके जो हमारी इंट्रो की होगी या हमारे चैनल की होगी। तो उसके लिए हमने एलिमेंट्स पे आना है। एलिमेंट्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम क्लिक करते हैं और उसके बाद यहाँ पे हम टाइप कर लेते हैं लैपटॉप। लैपटॉप फ्रेम हम यहाँ पे लिख देंगे, लैपटॉप फ्रेम यहाँ पे टाइप करेंगे, इंटर प्रेस करते हैं तो आप देखें आपके सामने लैपटॉप्स यहाँ पे इसमें आ जाएंगे। और उसके बाद आपने ऑल पे क्लिक करना है। जैसे हम ऑल पे क्लिक करते हैं और उसके बाद स्क्रॉलिंग करते हुए नीचे की तरफ आएंगे तो आपने फ्रेम की तरफ आना है।
और यहाँ पे सी आल पे क्लिक करते हैं और उसके बाद यहाँ पे मोबाइल भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं, आप यहाँ पे कंप्यूटर भी सिलेक्ट कर सकते हैं, जो आप ऐड करना चाहें वो यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं। जिस तरह मैं यहाँ पे लैपटॉप को सिलेक्ट कर रहा हूँ और उसके मैंने इसको यहाँ पे रिसाइज़ किया और उसके बाद इधर भी हम इसको एडजस्ट कर सकते हैं और यहाँ पर भी हम इसको एडजस्ट कर सकते हैं। ज़रूरत के मुताबिक आपने इसका साइज़ बड़ा कर लेना है। अब उसके बाद आपने जो वीडियो अपने चैनल की लगानी है इसके अंदर, वो आपने अपलोड पे आना है। अपलोड पे क्लिक करने के बाद अपलोड फाइल पे आएंगे और उस ड्राइव में चले जाएं जिस ड्राइव में आपके पास इंट्रो पड़ा हुआ है। जैसे मेरे पास ये इंट्रो पड़ा हुआ है, मैंने इसको ओपन किया। इसी वीडियो को मैं इस स्क्रीन के अंदर प्ले करना चाहता हूँ। अब देखिए वीडियो मेरे पास यहाँ पे लोड हो रही है। कुछ सेकंड वेट करते हैं, जैसे ही वीडियो लोड होगी हम वीडियो पे क्लिक करेंगे, वो वीडियो ऑटोमेटिकली आपकी स्क्रीन के अंदर एडजस्ट हो जाएगी। तो वीडियो हमारे पास यहाँ पे अपलोड हो चुकी है। हम जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे देखिए वीडियो हमारे पास यहाँ पे आ चुकी है। अब इसी वीडियो को हम उठाकर यहाँ पे ये देखें, जैसे हम इसके ऊपर लेके आ रहे हैं तो इसके अंदर हमने यहाँ पे एडजस्ट करना है। ये देखिए वीडियो इसके अंदर एडजस्ट हो चुकी है। अब इसको प्ले करते हैं तो देखिए वीडियो हमारे पास यहाँ पे प्ले हो रही है। अब उसके बाद हमने बैकग्राउंड के ऊपर भी कोई इफेक्ट अप्लाई करना है, तो इसके लिए हमने क्या करना है, यहाँ पे डिज़ाइन पे हम आते हैं। ये पेज एनिमेशन की कमांड तभी आएगी जब आपने यहाँ पे पेज के ऊपर क्लिक किया होगा। अगर आप किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर क्लिक करते हैं तो फिर आपके पास ऑब्जेक्ट की यहाँ पे कमांड आएगी, फिर आपने एनिमेशन पे क्लिक करना है और फिर आपने जाकर पेज एनिमेशन पे आना है। और खाली आपने पेज एनिमेशन पे जाना चाहते हैं तो आपने सिर्फ बैकग्राउंड पे क्लिक करना है, तभी पेज एनिमेशन ओपन हो जाएगी। अगर आपने यहाँ पे क्लिक किया किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर, फिर एनिमेशन पे क्लिक करके आपने पेज एनिमेशन के टैब पे क्लिक करना है। तो अब तमाम जितने भी हमारे पास एलिमेंट्स थे इन सब के ऊपर देखिए एक साथ ही इफेक्ट आपका अप्लाई होगा। ये देखें डिफरेंट तरीके से हमारे पास यहाँ पे ये शो हो रहा है, ये देखें इस तरह से। तो आपको जो एनिमेशन अट्रैक्ट कर रही है उसी एनिमेशन को आपने यहाँ पे सिलेक्ट करना है। देखें ये मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया, ये मेरे पास में आ रहा है, ये मेरे पास में आ रहा है। देखिए बहुत सारे यहाँ पे हमारे पास इफेक्ट्स पड़े हुए हैं, जो इफेक्ट चाहें आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। जैसे मैंने ये वाला अप्लाई किया। अब उसके बाद हम क्या करना चाहते हैं, आप इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो डाउनलोड करने के लिए आपने शेयर पे आना है और उसके बाद फिर हम यहाँ पे चले जाएंगे इसमें डाउनलोड के ऊपर। MP4 के अंदर इसको डाउनलोड कर रहे हैं, 1080p में हम इसे करना चाह रहे हैं और उसके बाद डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। जैसे हम डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो कुछ सेकंड वेट करेंगे तो आपके पास ये वीडियो डाउनलोड होना शुरू हो जाएगी। आपके डाउनलोड के फोल्डर में जाकर ये सेव होगी। और इस वीडियो को प्ले करने के लिए हमने यहाँ पे ऊपर एरो पे क्लिक करना है या डाउनलोड के फोल्डर में जाएंगे और उसके बाद इस फोल्डर पे हम क्लिक करते हैं तो मेरे पास देखिए यहाँ पे ये बन के आ चुका है। उसके बाद जैसे हम यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे तो आप देखिए मेरे पास यहाँ पे वीडियो प्ले हो रही है। अब देखिए वीडियो भी प्ले हो रही है, साथ में बैकग्राउंड भी एनिमेट हो रहा है। अगर हम शुरू से इसको प्ले करते हैं तो आप देखें कि जैसे हमने शुरू से प्ले किया तो ये इंट्रो आपका इस तरह से शो होगा। तो ये था मेरा आज का लेक्चर जिसे मैंने आपको पढ़ाया कि कैनवा के अंदर आप यूट्यूब चैनल के लिए या सोशल मीडिया अकाउंट के लिए इंट्रो किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं। उम्मीद है आज के इस लेक्चर में ज़रूर कुछ नया सीखने को मिला होगा। वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए गुड बाय।